हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं kabuli chana ki ghugni. तो सबसे पहले तेल गरम करके उसमें दे दिया है जीरा। जीरा फ़ौरन डाल दिए हैं। अब डालेंगे प्याज। प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है और इसके बाद डाल देंगे स्वाद अनुसार सॉल्ट, हल्दी पाउडर। अब देखिए दोस्तों, प्याज अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ आलू। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब थोड़ा सा अच्छे से इसे फ्राई कर लेना है और फिर इसमें ऐड करना है दो चम्मच जीरा और रेड चिली का पेस्ट। अगर तीखा ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेना है और इसके बाद अब ऐड करना है बॉईल किया हुआ काबुली चना। बॉईल किया हुआ काबुली चना हम लोग ऐड कर चुके हैं और इसे सात से दस मिनट तक छोड़ देना है। थोड़ा सा बॉयल आने के बाद फिर लास्ट में ऐड करेंगे chana masala. किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, मैंने बीबी रॉयल का यूज़ किया है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आया था, ये ghugni का बहुत ही अच्छा टेस्ट आया था। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you, bye bye.